सब्टम्बर में सब बाइक्स का प्राइस फीर से एक और बार बढ़ा है नमस्त दोस्तो और वेलकम टो आर चानल कैसे आप लोग आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने वाला हूँ बेस्ट बाइक अंडर 2 लाक्स सब्टम्बर में सब बाइक्स का प्राइस फीर से एक और बार बढ़ा है और में भी हो सकता है कि आप जो बाइक्स को ये वीडियो में एक्सपेक कर रहे हो वो बाइक्स आपको ये वीडियो में ना मिले वैसे भी festive season चालू हो गए है और सब bikes पर offer भी चालू हो गए है तो उनको एक बार check out करना मत बुलेगा वीडियो start करने से पहले एक छोटा सा question कि ये वीडियो में से कौन सी bikes आपको पसंद आई या फिर कौन सी bike आप लेना चाहोगे ये मुझे नीचे comment करके बता देना तो चलिए जादा डाइम फे टे करते हैं and start करते हैं अपना वीडियो तो नमबर आट पर है बजाज Avenger Cruise 220 ये एक cruiser bike है और ये bike उनके लिए है जिनको एक bike चाहिए जो बहुत ही comfortable हो seat height भी low हो और लेने के बाद उसको maintain करना भी सस्ता होना चाहिए साथ में कुछ features चाहिए और pillion के लिए भी comfortable होनी चाहिए तो go for Avenger 220 इसमें आपको 220cc का oil cool engine मिल जाएगा जो की power produce करता है 18.76 bhp का and 17.55 Nm stock generate करता है bike के अंदर 5 gears है और mileage आपको 38 से लेकर 40 kmpl के बीच में deliver करेगी यह bike seat height है इसकी only 737 mm की और इसमें आपको big windshield भी मिल जाएगी Avenger 220 का latest on road price range है मेरे यहाँ पर 1,76,000 से लेकर 1,80,000 के बीच में bike का weight है 163 kg का और आपकी safety के लिए आपको इसके अंदर single channel ABS का option मिल जाएगा bike की breaking थोड़ी सी week है due to इसमें आपको rear में drum brake मिलता है but highway पर long ride के लिए बहुत ही अच्छी bike है तो चलिए भी next bike के बारे में बात करते है तो number 7 पर है hero xpulse 200 4V ये एक adventure bike है और ये bike उनके लिए है जिनको adventure touring करनी पसंद है या फिर जिनको खरव रास्तों पर जादा करके चलाना है तो वैसे भी आज city में आपको खरव रास्ते मिल जाएंगे xpulse का latest on road price range है मेरे यहाँ पर 1,79,000 से लेकर 1,90,000 के बीच में xpulse के latest model में आपको अपसे थोड़ा better and powerful engine मिल जाएगा जो थोड़ा अच्छा power देगा like 199.6 cc का oil cool engine जो की power produce करता है 18.8 bhp का and 17.35 Nm stock generated करता है bike अंदर 5 gears है और bike weight of 158 kg का engine की refinement इसकी अच्छी है और ये engine mileage भी अच्छा deliver करता है like 40 से लेकर 42 kmpl के बीच में xpulse का weight of 159 kg का और आपकी safety के लिए आपको इसके अंदर single channel ABS का option मिल जाएगा seat height इसकी बहुती उपर है बट suspension का setup बहुती अच्छा है तो चलिए अभी next bike के बारे में बात करते है तो number 6 पर है Royal Enfield Bullet 350 ये एक street bike है और इंडिया में बहुत ही popular है ये स्थोड़ी old हो गई है like design and engine में बट still ride feel same ही है आज के time बे और only कुछ लोग ही इसको समझ सकते है bullet में आपको 346 CC का air cool engine मिल जाएगा जो की power produce करता है 19.1 BHP का and 28 Nm stock generate करता है ये bike के अंदर 5 gears है और ये engine mileage deliver करता है 36 से लेके 38 kmpl के बीच में engine में आपको थोड़े बहुत vibration मिल जाएगे और engine थोड़ा सा heat भी हो जाता है बट bike comfortable है इसकी sitting position भी comfortable है rider and pillion दोनों के लिए bullet 350 का latest on road price range है मेरे अहाँ पर 1,85,000 से लेकर 2,10,000 के बीच में features इसमें आप लोगों को बहुत ही कम मिलेंगे और bike का road presence बहुत ही अच्छा है इसका weight है 191 के जिसका और आपकी safety के लिए आपको इसके अंदर single channel ABS का option मिल जाएगा तो चलिए भी बात करते हैं next bike के बारे में तो number 5 पर है Yamaha R15S ये एक sport bike है और ये bike उनके लिए है जिनको एक proper sports bike चाहिए बड़ उनका budget थोड़ा सा कम है R15S का latest on road price range है मेरे यहाँ पर 1,95,000 से लेकर 1,98,000 के बीच में ये bike दिखने में कुछ-कुछ R15 version 3 जैसी ही लगती है बड़ इसके अंदर features आपको बहुत ही अच्छे मिल जाएंगे R15S का weight है 142 kg और इसके अंदर आपको 155 cc का liquid cool engine मिल जाएगा जो के बार produce करता है 18.3 bhp का and 14.1 determined stock generated करता है ये engine की performance बहुत ही अच्छी है और engine की refinement भी top level की है और अच्छी performance के साथ साथ ये bike mileage भी अच्छा deliver करती है like 45 से लेके 50 kmpl के बीच में आपकी safety के लिए आपको इसके अंदर अपसे dual channel ABS के साथ साथ traction control भी मिल जाएगा R15 की seat height उपर है और इसकी sitting position aggressive है जिसके used to आपको होना पड़ेगा तो चलिए भी next bike के बारे में बात करते हैं तो number 4 पर है TVS Ronin ये एक cruiser bike है और ये bike उनके लिए है जिनको एक cruiser bike चाहिए बाट कुछ hut के look होना चाहिए और modern features भी best in class चाहिए तो Ronin का latest on road price range है मेरे यहाँ पर 83,000 से लेकर 2,06,000 टॉप model का bike styling बहुती अच्छी है और इसका road presence भी बहुती अच्छा है ये bike logo को attract कर सकती है Ronin में आपको 225.9 CC का oil cool engine मिल जाएगा जो के power produce करता है 20.1 BHP का and 19.93 Nm stock generated करता है bike के अंदर 5 gears है और ये engine mileage भी अच्छा deliver करता है like 38 से लेके 40 KMPL के बीच में इसके engine की performance बहुती अच्छी है और refined band भी अच्छी है sitting position इसकी comfortable है but only इसके top model में आपको dual channel ABS का option मिल जाएगा और bike का weight है 160 kg का और इसको maintain करना भी easy है तो चलिए भी next bike के बारे में बात करते है तो number 3 पे है road and field hunter 350 ये एक cruiser bike है और ये bike उनके लिए है जिनको एक trustable and comfortable cruiser bike चाहिए with good and refined engine और कुछ modern useful features hunter में आपको 350 CC का air and oil cool engine मिल है 20.2 BHP का and 27 newton में इस टॉक जनरेट करता है बाइक के अंदर 5 gears है और ये engine mileage deliver करता है 35 से लेकर 38 MPL के बीच में ये engine smooth है और bike चलाने में आपको मज़ा भी आएगा hunter 350 का latest onward price range है मेरे आपर 1,88,000 से लेकर 2,16,000 के बीच में hunter का weight है 181 kg का but इसकी designing कुछ ऐसे है जिसके वज़ channel ABS का option मिल जाएगा ये बाइक city में चलाने के लिए as well as long distance traveling करने के लिए अच्छी choice है तो चलिए भी next bike के बारे में बात करते है तो नमबर 2 पे है Yamaha MT 15 version 2 ये एक naked sport bike है और ये bike मैं हार एक को recommend करूंगा जिनको एक proper and अच्छे से build sports bike चाहिए तो MT 15 को चलाने में बहुत ही testing class है इसमें आपको 155 CC का liquid cool engine मिल जाएगा जो कि power produce करता है 18.1 PHP का and 14.1 Nm stock generate करता है और माइलर आपको 45 से लेके 50 kmpl के बीच में डिलीवर करेगी ये बाइक ये engine की performance low mid and top range में मसता है और engine smooth है sitting position इसकी अच्छी है बट पिलियोन की seat थोड़ी सी चोटी है MT 15 में आपको latest features भी बहुत अच्छे मिल जाएंगे और बाइक कवेट है 141 kg का और साथ मैं आपकी safety के लिए आपको इसके अंदर dual channel ABS के साथ साथ traction control भी मिल जाएगा तो चलिए भी next bike के बारे में बात करते है तो finally number 1 पर है hero charisma XMR ये एक sports bike है और fresh launch हुई है hero की वरसे इंडियन market में old charisma ZMR को फिर से pre design करके launch किया है hero ने इंडिया में और ये बाइक दिखने में भी बहुत ही अच्छी लगती है charisma XMR का latest on road price range है मेरे यहां पर 2,00,000 से लेकर 2,00,000 के बीच में sports bike होने के बाद भी इसकी sitting position बहुत ही अच्छी है और XMR में आपको 210cc का liquid cool engine मिल जाएगा जो की power produce करता है 25.15 bhp का and 20.4 Nm stock generate करता है bike अंदर 6 gears है और ये engine mileage भी अच्छा deliver करता है like 34 से लेके 38 MPL के बीच में bike weight है 163.5 kg का और आपकी safety के लिए आपको इसके अंदर dual channel EBS का option मिल जाएगा इसकी seat height थोड़ी सी ऊपर है और latest features इसके अंदर आपको बहुत ही अच्छे मिल जाएगे so guys that's it from my side अगर आपको इस वीडियो पसंद आ रहेगा तो please do like and subscribe to our channel अगर आप लोगों को कोई भी तरीके का doubt रहेगा किसी भी bike से regarding तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो या फिर मुझे मेरे instagram या facebook पर message कर सकते हो thank you so much guys for watching bye bye and congratulations for your new bike कर सकते हैं